वे दो हफ्तों से एक पत्थर के टुकडे पर प्रिजर्व किये फॉसिल फिश की धुंदली चाप समझने की कोशिश कर रहे थे धकने और चकराने के बाद उन्होंने आखिरकार अपना काम एक तरफ रख दिया और उसे अपने दिमाख से निकानने की कोशिश की हारवर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर एगसीज 19-वी सदी के सबसे मशूर अमेरिकी नैचुरलिस्ट यानी प्रकृती वे ग्यानिकों में से एक थे उन्होंने अपने सबकॉंशेस माइंड की अद्बच शक्तियों को निन्द में महसूस किया था एक बार आदी रात को जब उनकी नीद खुली तो उन्हें यकीन था कि सोते समय उन्होंने उसी फिश को देखा था जिसमें सभी मिसिंग फीचर्स पूरी तरह दिख रहे थे लेकिन जब उन्होंने उस छवी को याद करनी की कोशिश की तो वो उन्हें याद नहीं आई फिर वो ये सोच कर प्रिजर्व किये फॉसिल फिश के पास एक बार फिर उस छाप को देखने गए ताकि उस से उन्हें वो सपना याद आए वो कोशिश बेकार गई दोंदला रेकॉर्ड पहले जितना ही असपष्ट था अगली रात को वो मचली उन्हें दोबारा दिखी लेकिन परिनाम वो ही थे पहले की तरही जागने पर छवी गायब हो गई वोही अन्गो एक बार फिर दोहराया जाएगा इस उमीद में तीसरी रात उन्हें ने सोने से पहले अपने बेड़ के पास एक पेंसिल और कागज रख लिया हुआ भी यही सुबह के करीब मचली एक बार फिर उनके सपने में आ गई पहले तो असपष्टता से लेकिन बाद में इतनी सपष्ट हो गई कि उन्हें उसके जूलोजिकल फीचर्स के बारे में जरा भी डाउट नहीं रहा आदी अधूरी नींद में उन्हें बेड़ के पास रखे कागज पर मचली की स्केज बना ली सुबह जब वो जा गए तो अपने रात वाले स्केज में ऐसे फीचर्स देखकर हैरान रह गए जिनके बारे में उन्हें लगता था कि फोसिल फिश में इनका मिलना असंबव है फिर स्केज की मदद से उन्होंने पत्थर की सते को छेनी से चिला जिसके नीचे मचली का बाकी पोर्शन चुपा हुआ था जब मचली पूरी तरह बाहर आई तो वो उनके सपने और स्केज के अनुरुप निकली और वो आसानी से इसका क्लासिफिकेशन कर पाए दोस्तो हमने पिछली वीडियो में देखा कि सबकॉंशियस मैंड कैसे काम करता है चलिए उसे और डीटेल में समझते है अब हम देखेंगे कि सबकॉंशियस मैंड किस तरह सजेशन पर काम करता है वैसे तो सजेशन की डेफिनेशन ही पूरी काहनी बताती है हमने कितनी बार अपने परिवार या रिष्टेदारों को हमें नकारात्मक सुझाव देते हुए सुना है जैसे तुम कुछ नहीं कर सकते तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए इससे कोई फाइदा नहीं होगा जो हम कहते है वही करो बच्पन में हम इन सुझाओं का विरोध नहीं कर पाते और अन्जाने में इस ही ये सब चीजे हमारे सब कॉइंशेस मैंड में उतर जाती है हम अगर पीछे मुड़कर देखे तो आसानी से याद कर सकते है कि माता पिता, दोस्त, रिष्टेदार और टीचर्स ने किस तर हमें नकारात्मक सुझाओ दिये उनकी कही बातों का विशलेशन करे तो हम समझ जाएंगे कि उनमें से ज्यादातर बाते जूटी होती है और उनका चुपा हुआ उद्देश हमारे अंदर डर पैदा करके हमें कंट्रोल करना होता है जैसे बचपन में हमें अंधेरे का डर दिखा कर चुप कराया जाता था असल में अंधेरे से डरने की ज़रूरत नहीं होती लेकिन सबकॉंशेस माइन में ये चीज़े ऐसे बैठ गई है कि हम आज भी कही न कही अंधेरे से डरते है अगर आप किसी चीज़ को लेकर चिंता करते है तो जीन बातों के प्रती आपको एकसाइटेड होना चाहिए तो उनके प्रती भी आपका पहला रियक्शन चिंता या परेशानी का होगा यानि आपके इमोशन का मुख्यरंग चिंता हो जाएगा बच्वन से चली आ रहे ही निगेटिविटी के कारण एक दाइरे के बाहर हम कभी सोच नहीं पाते और अपने अंदर छुपी असली प्रती भाग को कभी पहचान नहीं पाते आप किसी पार्टी या कॉलिज फंक्शन में गए हो और अगर आपका कोई दोस्त आपसे कहे कि यार तुम बहुत मस्त लग रहे हो क्या खाकर आए हो तो एकदम से आपके अंदर चमक आएगी और आप पार्टी या फंक्शन कॉन्फिडेंस के साथ एंजॉय करोगे दोस्तो जितनी भी महान या सक्सेस्फुल लोग होते है उनकी परसनलिटी में एक बात हमेशा जलगती है वो ये कि उनका समय कितना भी बुरा क्यों न हो वो हमेशा कुछ न कुछ सीख लेकर आगे बढ़ते है कहने का मतलब है कि ऐसे लोग किसी भी निगेटिव सीचुएशन में कुछ न कुछ पॉजिटिव कड़ी ढूनते है इसलिए बहुत जरूरी है कि अपने आपको हमेशा अच्छे लोगों से घहरे रखो हम पॉजिटिव सजेशन्स का इस्तमाल लोगों को उपर उठाने के लिए भी कर सकते है अगर आपके बिलिप सिस्टेम में निगेटिविटी है तो आपका दुनिया को देखने का नजरिया वैसा ही होगा इसके विरुद अगर आपका बिलिप सिस्टेम पॉजिटिव है तो आप उसी नजरिये से दुनिया को देखेंगे तो अब सवाल उठता है कि हम अपने अंदर शक्ती और सामर्ति देने वाले विचार बार बार कैसे लाए और उससे भी जरूरी उन्हें ज्यादा देर तक कैसे बनाए रखे दोस्तो इसकी लिए तीन सबसे कारगर तरीके है प्रेयर्स, विजुलाइजेशन और अफर्मेशन्स हम आगे आने वाली वीडियोज में इन सभी टेकनिक्स को डीटेल में देखेंगे वीडियो पसंद आया तो चैनल जरूर जरूर सब्सक्राइब कीजिए मैं काम की चीजे सुनाता रहूंगा खुद परिविश्वास रखे, मेहनत करे, दूसरों की मदद जरूर करे और याद रखिए, वक्त हमारा है